किसानों ने आज भारत बंद का ऐलान किया है, ऐसे में समाजवादी पार्टी ने उनका समर्थन किया है। बात करेंगे प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम जी से। सर, आज भारत बंद का ऐलान किया गया है, UTTAR PRADESH में कितना असर देखने को मिलेगा?
देखिए, UTTAR PRADESH किसानों का प्रदेश है और किसानों की पार्टी समाजवादी पार्टी है। किसानों का प्रतिनिधित्व माननीय श्री अखिलेश यादव जी करते हैं। UTTAR PRADESH के किसानों को बर्बाद कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने। खेती करने वाले लोग, खेत में काम करने वाले लोग सबसे ज़्यादा दुखी हैं इस प्रदेश के अंदर। पाँच बरस के अंदर किसानों की माली हालत बिल्कुल बर्बाद कर दिया है।
आप कह रहे हैं किसानों को बर्बाद कर दिया, अगर गन्ना का समर्थन मूल्य बढ़ा दिया पच्चीस रुपये।
गन्ने का समर्थन मूल्य क्या बकाया तो दे नहीं रहे। पाँच बरस में पंद्रह हजार करोड़ के रुपए बकाया है, पंद्रह हजार करोड़ उनका रुपया दे नहीं रहे और कहा था चौदह दिन के अंदर हम रुपया दे देंगे और आज पाँचवा साल होने जा रहा है, अभी तक उनका बकाया नहीं दे रहे हैं। गन्ने के मूल्य में भारतीय जनता पार्टी ने कभी इजाफा नहीं किया, समाजवादी पार्टी ने किया, माननीय अखिलेश यादव जी ने किया। उन्होंने अपने कार्यकाल में पैंसठ रुपये पर क्विंटल बढ़ाया था। इन्होंने तो डीजल का दाम बढ़ा दिया, इन्होंने खाद का दाम बढ़ा दिया, इन्होंने डीजल बढ़ाकर जुताई का दाम बढ़ा दिया, सिंचाई का दाम बढ़ा दिया, किसान तबाह हो गया है।
एक आखिरी सवाल ये था कि कल मंत्रिमंडल विस्तार हुआ है, तमाम जाति के अलग-अलग जाति के लोगों को जो है वो मंत्री बनाया गया है और कहा गया है कि इससे 2022 में फ़ायदा होगा और तमाम समाज के लोगों को जो है वो के लिए ये लोग सब काम करेंगे और प्रदेश आगे बढ़ेगा।
सब ये लोग जनता को ये समझ रहे हैं कि वो नासमझ है। जनता पूरी तरीके से समझ चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी कैपिटलिज्म पूंजीवाद की पोषक है और इस प्रदेश के अंदर पूंजीवाद को बढ़ाया है, जनता को बर्बाद किया है। इस प्रदेश में अब इनको जाति की याद आ रही है। आज ऐसे कहते हैं हम जाति पाति की बात नहीं करते, अब नहीं, अब इनको जाति की याद आ रही है तो जाति जनगणना कराए ना। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने लोकसभा के अंदर भी कहा, लोकसभा के अंदर इनके नेताओं ने कहा कि हम करा देंगे। अब ये सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा लगा दिया कि हम करा नहीं पाएंगे। तो ये जनता को ना समझ मत समझें, अब इन्हें UTTAR PRADESH से हटना निश्चित है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आप सुन रहे थे नरेश उत्तम जो कि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि किसान समाजवादी पार्टी के साथ है और पूंजी, पूंजीपतियों की जो है वो भारतीय जनता पार्टी सरकार है। जब जातीय जनगणना की बात अखिलेश यादव कह रहे थे तो उस वक्त इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया और उससे किनारा किया। आज जातियों को साधने का काम कर रहे हैं। कैमरामैन सुंदरम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।